नमस्कार, स्वागत है आप सभी का AAFT 24x7। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि ग्लोबल लिटरेरी फेस्ट का आज तीसरा और आखिरी दिन है और हम लिटरेचर के बारे में बहुत सारी चीज़ें इन तीन दिनों में हमने जाना। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं रघुवीर शर्मा सर, जो एक असिस्टेंट डायरेक्टर हैं और गवर्नमेंट के साथ ये लिटरेचर पे वर्क कर रहे हैं। तो आज मैं सर से सबसे पहले ये सवाल जानना चाहूँगा कि कहीं ना कहीं जो लिटरेचर का जो वैल्यू है सर, वो हमें इस जनरेशन में थोड़ा सा कम नज़र आ रहा है। तो आप किस प्रकार से हमें बताना चाहोगे कि लिटरेचर पे युवा किस तरह से काम करे, किस तरह से इसमें और भी बेहतर कर सकती है?
देखिए, लिटरेचर की वैल्यू कम नहीं हुई है। हुआ यह है कि लिटरेचर का स्वरूप बदल गया है।
जी।
जो आप सीरियल्स देखते हैं, जो फिल्में देखते हैं, वो भी कहीं न कहीं लिटरेचर का ही, साहित्य का ही एक प्रकार है।
जी।
अभी हुआ यह है कि पहले किताबें छपती थी, प्रिंटेड होती थी, किताबें पढ़ी पढ़ी जाती थी, उपन्यास पढ़े जाते थे। आज फिल्में देखी जा रही हैं।
जी।
तो कहीं न कहीं साहित्य तो हमेशा रहा है और साहित्य हमेशा रहेगा, अपना स्वरूप बदल कर रहेगा।
जी।
आप देखिए कि सोशल मीडिया पर आप देखते हैं, बहुत सारे लोग ऐसी पोस्टें लिखते हैं जो विशुद्ध साहित्य की श्रेणी में आएंगी, उनको लोग पढ़ते हैं, बड़े चाव से पढ़ते हैं, उस पर टिप्पणी देते हैं।
जी। जी।
पत्रिका में नहीं छपेगी कहानी, लोग कहानियां फेसबुक पर शेयर करेंगे, लोग कहानियां और माध्यमों से शेयर करेंगे, साझा करेंगे। तो देखिए, मनुष्य मनुष्य तो पैदाइशी स्टोरी टेलर है।
बिल्कुल।
और आप देखे हैं कि हमारे यहाँ संस्कृत साहित्य में बड़ी पुरानी परंपरा है कहानियों की। कथा सरित सागर एक पुस्तक है।
जी जी।
कथा सरित सागर में क्या है, ओशन ऑफ स्टोरीज, पूरा वो महासमुद्र है कहानियों का। और उसका इतिहास पैशाची भाषा में मूल रूप से लिखा गया था, बाद में संस्कृत में उसका पुनरुद्धार हुआ। तो हजारों, हमारे यहाँ तो स्टोरी टेलिंग की हजार साल की, हजारों साल की परंपरा है, बल्कि एक हजार साल भी क्या कहें, तो हजारों साल की परंपरा है स्टोरी टेलिंग की। और मानवता का इतिहास ही ऐसा है कि हम पैदा हुए हैं, हमें स्टोरीज फैसिनेट करती हैं, हम स्टोरीज के साथ पैदा होते हैं, उनके साथ जीते हैं, मरते भी हैं। तो साहित्य तो हमारे जीवन से इस तरह से अविच्छिन्न है कि हम उसको अलग कर ही नहीं सकते। स्वरूप बदल सकता है, कभी भाषा बदल सकती है, कभी संस्कृत था, फिर पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अब हिंदी, लेकिन मूल रूप से जो संवेदनाएं हैं मनुष्य की, वो साहित्य में ही सुरक्षित रहती हैं, जीवित रहती हैं। स्वरूप बदल सकता है, लेकिन साहित्य अपने आप में अमर है। आगे भी साहित्य रहेगा, किसी भी रूप में रहे। आप कहानी नहीं पढ़ेंगे तो फेसबुक की पोस्ट पढ़ करके उस पर अपनी प्रतिक्रिया देंगे, बात तो वही है।
कहीं ना कहीं।
सर जैसा कि आपने जिक्र किया अभी कि हमारा जगह बदल गया इंस्टाग्राम के थ्रू या सोशल मीडिया के थ्रू हम कहीं ना कहीं लिटरेचर पे काम कर रहे हैं या जान रहे हैं, लेकिन वो जो एक कंट्रोल हुआ करता था पुराने समय में लिटरेचर पे, बहुत सारे लोगों में दिखता था कि वो कंट्रोल की वजह से कहीं ना कहीं हमारा देश भी बहुत आगे बढ़ा था, लेकिन वो अब उस, उस तरह से हमें कंट्रोल नज़र नहीं आता है। हर एक लैंग्वेज पे आप बात कर लो तो वो कंट्रोल किस तरह से हम युवा पीढ़ी में आए लिटरेचर को लेकर, उस पर थोड़ा सा मैं आपके जानना चाहूँ।
नहीं, कंट्रोल से मैं पूरी बात समझ नहीं पाया, कहने से कैसे रहा।
जैसे सर लिटरेचर में हम हिंदी भाषा है या पुराने भी संस्कृत थे, तो वो हम सभी जान रहे हैं उस भाषा के बारे में, लेकिन वो प्रॉपर पकड़ नहीं है, हम थोड़ा जान रहे हैं।
हाँ हाँ,
पुराने ज़माने में जिस तरह से एक सिस्टम चलाता था कि हम इस प्रकार से सीखेंगे लिटरेचर को, वो कहीं ना कहीं अब हमें नज़र नहीं आ रहा है। तो वो किस तरह से अब शुरुआत हो, उसके बारे में आप युवा कैसे प्रयास कर सकते हैं?
देखिए ऐसा है, एक चीज़ और भी है, हम कई बार हम सोचते हैं ना कि सारा भारत शहरों में ही बस रहा है, हमारी एक मिथ्या धारणा है।
जी।
और हम जो कुछ भी अपनी ओपिनियन या अपना अपनी राय बनाते हैं, हम केवल शहरी समाज को देख करके, शहरी युवा वर्ग को देख करके अपनी राय बना लेते हैं कि साहित्य पढ़ा नहीं जा रहा है और उसकी उसको बरता नहीं जा रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है। आप देखिए अभी भी गाँवों में भी छोटी छोटी जगहों पर भी पुस्तकालयों के मार्फत और विद्यालयों में साहित्य तो पढ़ा जा रहा है, लिखा भी जा रहा है, लेकिन हम महानगरों में जीवन जिस तरह का है उसमें महानगरों के युवा वर्ग के पास उतना समय नहीं है साहित्य के लिए। लेकिन अभी भी गांव का जो आदमी खेत में बैठा है, खलिहान में बैठा है, उसके पास साहित्य के लिए समय है और वो साहित्य पढ़ता है, लिखता है और साहित्य उन लोगों में जीवित है। तो हम हम अपनी कोई राय केवल शहरी शहरी वर्ग के आधार पर नहीं बनाएं और साहित्य की जो पहुंच है वो हमेशा रही है समाज में और आगे भी रहेगी, मेरा ये मानना है।
तो जैसा कि सर अभी आपने बताया शहरी लोगों में कहीं ना कहीं वो कमी दिखती है साहित्य को लेकर, तो आप जैसा कि सरकार में काम भी कर रहे हो, तो सरकार का क्या इनिशिएटिव लिया जा रहा है, सरकार क्या कोशिश कर रही है कि वो लिटरेचर कहीं ना कहीं अब गांव से शहर तक, तक भी फैले?
जी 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 जी। <clears throat> देखिए ऐसा है कि मैं भारत सरकार के गृह मंत्रालय के राजभाषा विभाग में सेवाएं देता हूँ, जिसके माननीय मंत्री श्री अमित शाह जी हैं।
जी जी।
गृह मंत्रालय का राजभाषा विभाग है हमारा। अभी आपकी जानकारी के लिए, आपके दर्शकों के लिए मैं बताना चाहूँगा, बहुत ही शुभ अवसर है ये। हम लोगों ने राजभाषा हिंदी के पचहत्तर वर्ष पूरे होने पर हीरक जयंती समारोह का अभी भारत मंडपम में आयोजन किया है, जिसमें मुख्य अतिथि माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी थे और तमाम अन्य मंत्रीगण और विद्वज्जन हिंदी के आए थे। तो गृह मंत्रालय का राजभाषा विभाग जहां मैं सेवाएं देता हूं, उनका उसका काम है विभाग का राजभाषा हिंदी को सरकारी कामकाज में बढ़ावा देना। लेकिन अभी पिछले दिनों से माननीय गृह मंत्री जी के मार्गदर्शन में हम लोगों ने कुछ ऐसे काम शुरू किए हैं, कुछ ऐसी इनिशिएटिव्स लिए हैं, ऐसी पहल की है, जिनमें जैसे एक एक पहल है पिछले एक दो वर्षों से हिंदी शब्द सिंधु।
जी।
हमने हिंदी शब्द सिंधु में क्या किया है कि जो भारतीय भाषाएं हैं शेड्यूल्ड, वैसे तो भारतीय भाषाएं बाईस
जी।
जी।
जो शेड्यूल्ड हमारी लैंग्वेजेज हैं, तो उनमें उनमें से हम हिंदी में शब्द ले रहे हैं और उनको हम हिंदी की शब्द संपदा में जोड़ रहे हैं।
जुड़ेंगे। जी।
और अभी आपको बताऊं जानकारी के लिए कि हम भारतीय भाषा अनुभाग करके अभी इसी चौदह सितंबर को माननीय गृह मंत्री जी ने उसका उद्घाटन किया है। और भारतीय भाषा अनुभाग के द्वारा हम ये कोशिश कर रहे हैं कि जो भारत की और भाषाएं हैं उनके साथ हिंदी को कैसे हम जोड़ें। हमारा प्रयास है, केवल हिंदी के लिए नहीं बात करते हैं माननीय गृह मंत्री जी या हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी भी, आपने उनके वक्तव्य सुने होंगे। पंद्रह अगस्त 2024 को हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी अपने वक्तव्य में एक बहुत अच्छी बात कह रहे थे।
जी।
वो कह रहे थे कि इस देश में कहीं ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी व्यक्ति को उसकी मातृभाषा के नाते पिछड़ना पड़े।
जी।
तो अब ये समय आ गया है, अभी जो नई शिक्षा नीति बनी है, आपने बात की तो मुझे ध्यान आया, नई शिक्षा नीति सरकार ने जो बनाई है, नई शिक्षा नीति में भी भारतीय भाषाओं को प्रोत्साहन देने की बात की गई है।
जी। जी, जी।
और कुछ राज्यों में तो मेडिकल की पढ़ाई भी हिंदी में शुरू हो गई है, मध्य प्रदेश में शुरू हुई है और राज्यों में कई जगह।
जी, जी।
तो इस तरीके से आ, सरकार की जहाँ तक बात है, सरकार के प्रयास लगातार इस दिशा में है कि हिंदी और भारतीय भाषाओं को प्रोत्साहन दिया जाए, उन्हें आगे बढ़ाया जाए और उसके लिए जो संभव उपाय होता है वो राजभाषा विभाग भी अपनी भूमिका उसमें अदा करता है।
बिल्कुल, सरकार भी काम कर रही। कहीं ना कहीं सर हमारे कॉलेज के द्वारा भी एक छोटा सा इनिशिएटिव लिया जा रहा है और इसे 10 साल हो चुके हैं।
जी जी।
तो आप यहाँ आए, आपको यहाँ आकर कैसा लगा?
हाँ, निश्चित तौर पे देखिए, मुझे अभी ध्यान है, मुझे एक बात याद आई कि कभी भी चाहे वो देखिए, चाहे वो हेल्थ केयर हो, हाउसिंग हो, कभी भी आप सारी चीज़ें सरकारों के भरोसे नहीं छोड़ सकते, निजी क्षेत्र को आगे आना ही होता है। और ये अच्छी बात है कि साहित्य को भी बिल्कुल सरकार के भरोसे छोड़ना अच्छी बात नहीं होगी।
जी।
तो उस मायने में मुझे ये आयोजन अच्छा लगता है। ये Asian Academy of Film and Television जो कि एक पुराना संस्थान है और मूल रूप से आपका संस्थान कलाकारों को और सिनेमा के लिए जो काम करने वाले लोग हैं उनके उनको तय कर उनको गढ़ता है।
जी।
लेकिन अच्छी बात यह है कि आपने साहित्य की भूमिका को स्वीकार किया और आपने महसूस किया कि साहित्य का एक की एक महत्वपूर्ण भूमिका है कलाकार के जीवन में भी, चाहे वो किसी भी कला का हो। तो इसलिए ये अच्छा है कि आपने Asian Academy of Film and Television में मैं बधाई देता हूँ श्री संदीप मारवाह जी को और उनकी टीम को, आप जैसे सारे मित्रों को जो इस टीम का हिस्सा है। और आप लोग यहाँ पर साहित्य के लोगों को बुलाते हैं, उनकी बातें सुनते हैं, उनसे अंतर संवाद करके करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं। इस तरीके से निश्चित तौर पर हम आने वाले समय में और बेहतर दुनिया, बेहतर समाज बना पाएंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ये आयोजन निश्चित तौर पर एक खूबसूरत आयोजन है।
जी।
आप सबको मेरी ओर से बहुत बहुत हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं।
बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने अपना बहुत ही कीमती वक्त हमें दिया। और इसी तरह के तमाम इंटरव्यूज़ के लिए आप 24/7 नोएडा के साथ जुड़े रहें।